नमस्कार। KheloIndia University Games के लिए आप सभी को बहुत बहुत बधाई। Bengaluru शहर अपने आप में देश के युवा जोश की पहचान है। Bengaluru प्रोफेशनल्स की आन बान और शान है। डिजिटल india वाले Bengaluru में Khelo India का आह्वान अपने आप में अहम है। स्टार्टअप्स की दुनिया में स्पोर्ट्स का ये संगम अद्भुत है। Bengaluru में Khelo India University Games का होना इस खूबसूरत शहर की एनर्जी को और बढ़ाएगा और देश के नौजवान भी यहां से एक नई ऊर्जा लेकर के लौटेंगे। मैं कर्नाटका सरकार को इन खेलों के आयोजन के लिए बधाई देता हूं। ग्लोबल पैंडेमिक की तमाम चुनौतियों के बीच ये खेल भारत के युवाओं के दृढ़ संकल्प और जज्बे का उदाहरण है। मैं आपके इन प्रयासों को, इस हौसले को सैल्यूट करता हूं। ये युवा हौसला आज देश को हर क्षेत्र में नई गति से आगे ले जा रहा है। मेरे नौजवान साथियों, सफल होने का पहला मंत्र होता है टीम स्पिरिट। स्पोर्ट्स से हमें यही टीम स्पिरिट सीखने को मिलती है। KheloIndia University Games में भी आप इसे साक्षात अनुभव करेंगे। यही टीम स्पिरिट आपको जिंदगी को देखने का एक नया नजरिया भी देती है।
खेल में जीत का मतलब होता है होलिस्टिक अप्रोच, 100% डेडिकेशन, हर दिशा में प्रयास और शत प्रतिशत प्रयास। आप में से ही कई खिलाड़ी निकलेंगे जो आगे राज्य स्तर पर खेलेंगे। आप में से कई युवा आगे इंटरनेशनल लेवल पर देश को रिप्रेजेंट करेंगे। स्पोर्ट्स फील्ड का आपका ये अनुभव आपको लाइफ की हर फील्ड में हेल्प करेगा। स्पोर्ट्स सच्चे अर्थ में जीवन का सच्चा सपोर्ट सिस्टम है, जो शक्ति, जो सीख आपको स्पोर्ट्स में आगे ले जाती है, वही आपको जीवन में भी आगे ले जाती है। स्पोर्ट्स और लाइफ दोनों में जज्बे का, जोश का, पैशन का बहुत महत्व होता है। स्पोर्ट्स और लाइफ दोनों में जो चुनौतियों को गले लगाता है, वही तो विजेता होता है। स्पोर्ट्स और लाइफ दोनों में हार भी जीत होती है, हार भी सीख होती है। स्पोर्ट्स और लाइफ दोनों में ईमानदारी आपको सबसे आगे तक लेकर जाती है। स्पोर्ट्स और लाइफ दोनों में पल पल का महत्व है, वर्तमान पल का अधिक महत्व है। इस पल में जीने, इस पल में कुछ कर गुजर जाने का महत्व है। जीत को पचाने का हुनर और हार से सीखने की कला जीवन की प्रगति के सबसे मूल्यवान अंग होते हैं। और ये हम मैदान में खेल खेल में ही सीख लेते हैं। खेल में जब एक और शरीर ऊर्जा से भरा होता है, खिलाड़ी के एक्शन में तीव्रता हावी हो जाती है, उस समय अच्छे खिलाड़ी का मस्तिष्क शांत होता है, धैर्य से भरा होता है। ये जीवन जीने की बहुत बड़ी कला होती है। साथियों, आप नए भारत के युवा हैं। आप एक भारत श्रेष्ठ भारत के ध्वजवाहक भी हैं।
आपकी युवा सोच, आपका युवा अप्रोच आज देश की नीतियों को तय कर रही है। आज युवाओं ने फिटनेस को देश के विकास का मंत्र बना दिया है। आज युवाओं ने स्पोर्ट्स को पुरानी सोच के बंधनों से आजाद कर दिया है। नई एजुकेशन पॉलिसी में स्पोर्ट्स पर बल है या फिर आधुनिक स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण, प्लेयर्स के सिलेक्शन में ट्रांसपेरेंसी या फिर स्पोर्ट्स में आधुनिक टेक्नोलॉजी का बढ़ता इस्तेमाल, यही है नए भारत की पहचान। भारत के युवाओं की आकांक्षाएं, उनकी आशाएं नए भारत के निर्णयों का आधार बन रही है। अब देश में नए स्पोर्ट्स साइंस सेंटर स्थापित हो रहे हैं। अब देश में डेडिकेटेड स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटीज बन रही हैं। ये आपकी सहूलियत के लिए है, आपके सपनों को पूरा करने के लिए है। साथियों, स्पोर्ट्स की पावर देश की पावर बढ़ाती है। स्पोर्ट्स में पहचान देश की पहचान बढ़ाती है। मुझे आज भी याद है जब मैं टोक्यो ओलंपिक से लौटकर आए खिलाड़ियों से मिला था, उनके चेहरे पर अपनी जीत से ज्यादा देश के लिए जीतने का गर्व था। देश की जीत से मिलने वाली खुशी का कोई मुकाबला नहीं है। आप भी आज सिर्फ अपने लिए या अपने परिवार के लिए नहीं खेल रहे हैं। ये यूनिवर्सिटी गेम्स भले हो, लेकिन ये मानकर खेलिए कि आप देश के लिए खेल रहे हैं, देश के लिए आपके भीतर एक उत्तम खिलाड़ी तैयार कर रहे हैं। यही जज्बा आपको आगे लेकर जाएगा, यही भावना आपको मैदान पर जिताएगी और मेडल भी दिलाएगी। मुझे पूरा विश्वास है आप सभी युवा साथी खूब खेलेंगे, खूब खेलेंगे। इसी विश्वास के साथ देश भर से आप सभी युवा साथियों को एक बार फिर बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।